दोस्त ये बात समझनी आपको बहुत जरूरी है कि कटिनाया आपको निरास या हतास करने नहीं आती बलकि वह इसलिए आती है ताकि आपकी सोई हुई छमता बाहर निकल सके और अश्ट्रगल से कभी हार नहीं मानना चाहिए क्योंकि यह भी एक कहानी है जो सक्सेस्फुल होने के बाद सुनानी है और एक बात हमेशा याद रखना कि आपको जीवन में वही मिलता है जिस पर आप फोकस करते हो तो फोकस उसी पर करो जो आपको चाहिए अगर महाभारत में भी अरजुन की नजर उस चिरिया की आँख पर नहीं होता तो उसका भी निसाना चुक जाता इसलिए अपने लक्ष पर फोकस करो और अपने लक्ष को पालो